Hello friends, this is Gautam Pandey coming up with the next round of News Simplified. तो आज के न्यूज़ सिंप्लीफाइड में हम क्या डिस्कस करने वाले हैं जरा इसे देख लेते हैं। सबसे पहले हम एक न्यूज़ को डिस्कस करेंगे और उसके बाद Public Accounts Committee के विषय में जानेंगे कि क्यों ये चर्चा में है, कब ये बनी और कौन-कौन से इसके फीचर्स हैं जो हमारे एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, उसे डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, पिछले दिनों सारे अखबारों में, सारे न्यूज़ पेपर में खबर आई जिसका हेडिंग कुल मिलाकर एक ही था कि हमारे जो Public Accounts Committee है उसके हंड्रेड ईयर पूरे हो चुके हैं। तो ऐसे में हमारे प्रेसिडेंट रामनाथ कोविंद जी हो, इनका कहना है कि जो Public Accounts Committee है वो इंश्योर करती है अकाउंटेबिलिटी को। साथ ही साथ हमारे लोकसभा स्पीकर हैं, उनका भी कहना, सभी लोगों का यही कहना है कि जो हमारी Public Accounts Committee है बहुत ही इंपॉर्टेंट है और इसके हंड्रेड ईयर भी पूरे हो चुके हैं। तो इसे डिस्कस करेंगे। जरा हमारी ये न्यूज़ हमारे लिए कहाँ इंपॉर्टेंट है जरा इसे देख लेते हैं। देखिए, सबसे इंपॉर्टेंट है prelims लेवल पे। prelims में कुछ फैक्ट व कॉन्सेप्ट होंगे जो पूछे जाते हैं अक्सर, और upsc का तो Public Accounts Committee पीएसी जो हिंदी में लोक लेखा समिति कहते हैं वो सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है। आप देखेंगे हर बार एवरेज कहीं ना कहीं ये क्वेश्चन upsc में पूछा ही जाता है पीएससी से। तो उसके साथ ही साथ जो हमारा जीएस पेपर टू है उसके कुछ एरिया को ये सिलेबस के पार्ट को कवर करता है। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए देखिए जरा पीएससी के हम जो Public Accounts Committee है इसके थोड़ा बैकग्राउंड को समझ लेते हैं। बैकग्राउंड हंड्रेड ईयर पूरे हो चुके हैं तो आप समझ सकते हैं कि इसकी स्थापना जो हुई होगी स्वतंत्रता से पूर्व हुई होगी, जब हम नाइनटीन फोर्टी सेवन में आज़ाद हुए होंगे उससे पहले इसका गठन हुआ होगा। बिल्कुल सही है, नाइनटीन ट्वेंटी वन में फर्स्ट टाइम जो हमारा Public Accounts Committee है इसका फाउंडेशन हुआ था। और जो हमारे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट था नाइनटीन नाइनटीन का, जिसे हम मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार भी कहते हैं, उसी में पहली बार Public Accounts Committee की बात को रखी गई थी। तो वहीं से यह सिलसिला शुरू हुआ है जो हंड्रेड ईयर पूरा हो चुका है। तो आगे देखते हैं जरा हम पीएससी के विषय में और कौन से इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं। देखिए, सबसे इंपॉर्टेंट है कि इसके मेंबर कौन होते हैं, इसके चेयरपर्सन कौन अपॉइंट करता है, कहाँ से लोग आते हैं, सारे बातों को हम समझते हैं। देखिए, सबसे पहले जरा चेयरपर्सन को देख लेते हैं, चेयरमैन के विषय में। देखिए, जनरली नाइनटीन सिक्सटी सिक्स सिक्सटी सेवन से पहले की बात थी कि जो इसका अध्यक्ष होता था, चेयरपर्सन होता था, हमेशा ही रूलिंग पार्टी का होता था। बट नाइनटीन सिक्सटी सिक्स सिक्सटी सेवन के बाद हम देखते हैं कि एक कन्वेंशन हुआ, एक समझौता हुआ आपस में ही सभी पार्टियों का मिलकर कि जब भी होगा इसका अध्यक्ष रूलिंग पार्टी का नहीं, अपोजिशन लीडर ऑफ अपोजिशन जो होगा लोकसभा में वही इसका चेयरपर्सन माना जाएगा। तो करंट में हमारे अधीर रंजन चौधरी जी हैं जो पीएससी के अध्यक्ष हैं। ऐसे में नाइनटीन सिक्सटी सिक्स के पहले वाली पॉइंट भी याद रखना जरूरी है, ये पॉइंट हम याद समझ गए यहाँ पर। आगे देखते हैं जरा, देखिए अब इसके जो बाकी मेंबर हैं वो कितने मेंबर होते हैं और कहाँ से आते हैं चुन के, इसे देखते हैं। देखिए सबसे इंपॉर्टेंट है कि अगर लोक लेखा समिति है संसद से संबंधित है तो संसद के सदस्य ही इसके मेंबर होंगे। ऐसे में लोकसभा और राज्यसभा को मिलाकर इसके 22 मेंबर्स होते हैं। कौन कौन कहाँ से आता है देखिए, 15 मेंबर आते हैं ये हमारे लोकसभा से, जिन्हें लोकसभा स्पीकर इलेक्ट करता है, और साथ ही साथ सेवन मेंबर होते हैं राज्यसभा से। तो ऐसा नहीं कि सिर्फ लोकसभा का ही मेंबर होगा, ऐसा नहीं कि सिर्फ राज्यसभा से ही होगा, ऐसा बिल्कुल नहीं है। दोनों ही हाउसेज को मिलाकर पीएसी का गठन किया जाता है। और एक क्वेश्चन यहाँ पर हम हमेशा ये आता है कि जो पब्लिक अकाउंट कमेटी होती है उसका टेन्योर कितना होता है, क्योंकि पाँच साल के लिए चुनाव होता है, पाँच साल बाद फिर नया चुनाव होगा, आम चुनाव होती है। तो ऐसे में देखिए ये पॉइंट याद रखना है कि सिर्फ इसका टेन्योर वन ईयर ही होता है। एक साल बाद फिर से जो मे भी हो सकते हैं इसके जो मेंबर्स वगैरह हों वो चेंज हो सकते हैं, हर साल नए चुनाव होगा और नए मेंबर्स आते हैं इसमें। अब इलेक्शन कैसे होता है ये पॉइंट भी समझ लेना जरूरी है। देखिए पीआर सिस्टम जो प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन सिस्टम है उसके तहत जो सिंगल ट्रांसफरेबल वोट होता है उसके तहत इनके सदस्यों का चुनाव होता है। तो जो पीआर सिस्टम क्या होता है, सिंगल ट्रांसफरेबल वोट क्या होता है, इसे हम पॉलिटी के सेक्शन में ऑलरेडी आपके साथ डिस्कस कर चुके हैं या बाद में अदर से भी हम अलग से आपके साथ डिस्कस करेंगे। एक पॉइंट यहाँ पे समझना जरूरी है कि क्या कोई मिनिस्टर पीएसी का, पब्लिक अकाउंट कमेटी का मेंबर हो सकता है? बिल्कुल नहीं हो सकता। ये पॉइंट हमेशा हम याद रखेंगे। जो भी मिनिस्टर होगा वो पीएसी का मेंबर नहीं होगा। क्यों? क्योंकि सरकार की कार्यों की देखरेख करती है, उनके ही वित्तीय लेखा जोखा का काम जाम देखती है कि क्या कुछ गलत तो नहीं हो रहा है। ऐसे में मिनिस्टर का इसका पार्ट होना बिल्कुल सही नहीं है। एक पॉइंट यहाँ समझना ये जरूरी है, अगर मान लीजिए कोई पीएसी का मेंबर है जो रूलिंग पार्टी का मेंबर भी है, ऐसे में अगर वो मिनिस्टर बन जाता है तो उसी टाइम से उसकी जो पीएसी की मेंबरशिप है वो खत्म हो जाएगी। या तो पीएसी का मेंबर रहेगा या फिर मिनिस्टर रहेगा। तो ये पॉइंट यहाँ पर हम समझ लेंगे। कभी कभार upsc से घुमा फिरा के क्वेश्चन पूछते ही पूछती है। आगे देखते हैं जरा। अब इंपॉर्टेंट है यहाँ पर कि आखिर पीएसी का काम क्या है, आखिर जो उसके इतने बड़े बड़े मेंबर्स चुने गए अध्यक्ष हैं, इसका काम क्या है। देखिए काम इंपॉर्टेंट है, जो भी हमारे पब्लिक अकाउंट होते हैं उसको स्क्रूटनाइज करना, जो भी सरकार के लेखा जोखा है उसका ध्यान देना कि कहीं कुछ गलत तो नहीं हो रहा है, पैसों का कुछ गलत, क्योंकि ये देखिए जनता का प्रतिनिधित्व कर रही है हमारी जो लोकसभा है, राज्यसभा है, वो सारे के सारे लोग क्या कर रहे हैं, डायरेक्ट और इनडायरेक्ट फॉर्म में, चाहे ऑपोजिशन में हो या रूलिंग में हो, सभी लोग जनता का प्रतिनिधित्व प्रतिनिधित्व कर रहे हैं। तो ऐसे में जनता का पैसा जो है वो सही जगह खर्च हो रहा है या नहीं हो रहा है, इसे देखना इसका काम है। साथ ही साथ जो हमारा सीएजी है, जो कंट्रोलर ऑडिटर जनरल है सीएजी, इसका जो रिपोर्ट होता है सबसे पहले यही पीएससी देखती है, जिसे राष्ट्रपति संसद में रखते हैं। तो ऐसे में समझिए अगर पीएससी में जो अध्यक्ष होगा रूलिंग पार्टी का होगा, तो मैं भी आप समझ सकते हैं उसके सीएजी के रिपोर्ट को चेंज कर सकता है। इसलिए भी ये परंपरा बनी होगी कि जो सीएजी जो पीएसी का अध्यक्ष होगा वो रूलिंग पार्टी का अध्यक्ष ना, पार्टी का ना होकर के विपक्षी पार्टी का होगा। यहाँ पे पॉइंट समझ लेना है। एक पॉइंट और जरा इंपॉर्टेंट है समझना इसमें कि कहा एक कमेटी बन गई और कमेटी कुछ मेंबर भी हैं, चेयरपर्सन भी हैं, तो ऐसे में क्या है जो ये चेयरपर्सन है या कमेटी है, इनके जो भी काम हैं क्या वो मैंडेटरी हैं? मान लीजिए इन्होंने कुछ सुझाव दिया कि भाई सरकार को ये करना चाहिए, वैसा करना चाहिए, तो बिल्कुल नहीं। देखिए इनके जितने भी एडवाइज होंगे सिर्फ एडवाइजरी होते हैं, ऐसा नहीं कि सरकार के लिए मानना वो बाध्य नहीं है। तो ये समझ लेना जरूरी है कि ये एक सिर्फ जो हमारा एग्जीक्यूटिव बॉडी कहने के लिए हैं, बट इनके जितने भी रिकमेंडेशन वगैरह हैं ये सारे एडवाइजरी लेवल तक ही सीमित होते हैं। तो यहाँ पे समझ लेना जरूरी है। तो मिलते हैं फिर अगले वीडियो में किसी इंपॉर्टेंट टॉपिक या न्यूज़ के साथ। Thanks for watching.
Current Affairs by ForumIAS is an all-in-one program that covers the dynamic aspect of the syllabus from both prelims and mains perspective. Last year, we have helped more than 100 students crack IAS with our current affairs classes.